देश के दूसरे हिस्सों के साथ साथ हरियाणा में भी कोरोना के मामले में लगातार इजाफा हो रहा है। वहीं अगर रेवाड़ी की बात करें तो ज़िले में भी बड़ी संख्या में रोज़ाना पॉजिटिव केस सामने आ रहे हैं। आज भी ज़िले में 117 नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं, जबकि दो मरीजों की आज कोरोना वायरस के चलते मौत हो गई। हालांकि रिकवरी रेट काफ़ी अच्छा है। आज ज़िले में एक सौ उनासी लोग ठीक हुए हैं, लेकिन जिस तेज़ी से कोरोना वायरस की रफ्तार बढ़ती जा रही है उसने टेंशन ज़रूर बढ़ा दी है। यही वजह है कि सरकार अब कोरोना से बचाव के लिए जारी की गई गाइडलाइन पर सख्ती से पालन करने की बात कर रही है, लेकिन धरातल पर कोरोना से बचाव के लिए मुंह पर मास्क, दो गज की दूरी के नियम का अधिकांश लोग पालन नहीं कर रहे हैं, जिसके कारण संक्रमण की चेन तोड़ना काफ़ी चुनौती भरा साबित हो रहा है। आपको बता दें कि शादियों के सीजन में बाजार में जमकर खरीदारी की जा रही है और लोग जमकर नियमों की धज्जियां भी उड़ा रहे हैं। बाजार के अंदर भीड़ इस कदर पहुंच रही है कि जाम जैसे हालात बनते जा रहे हैं। डरावना ये है कि ना दो गज की दूरी और ना अधिकांश लोग मुंह पर मास्क लगाते नजर आते हैं। दिल्ली में मास्क ना लगाने पर दो हज़ार रुपये का जुर्माना कर दिया गया है और मध्य प्रदेश में तो मास्क ना लगाने पर 10-10 घंटे की लोगों को जेल भी कर दी जा रही है। हरियाणा में भी पुलिस और प्रशासनिक अधिकारी मास्क ना पहनने पर लोगों के पाँच सौ रुपये के चालान काट रहे हैं। प्रदेश के गृह मंत्री ने दो दिन पहले लेटर जारी करके अपने अधिकारियों को निर्देश दिए थे कि सभी सार्वजनिक स्थानों पर चेकिंग करके मास्क ना पहनने वाले लोगों के चालान करें और उनके खिलाफ एक्शन ले, लेकिन मंत्री जी अधिकांश अधिकारी मुंह पर मास्क का नियम लगाने का नियम फॉलो नहीं कर रहे हैं और नेता तो नियमों की धज्जियां उड़ाने का अपना जन्मजात अधिकार समझते हैं। ऐसे में ज़रूरी है कि हम सभी कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए मिलकर लड़ाई लड़ें। इसके साथ ही ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत ये भी है कि शादियों के सीजन में कोरोना से बचाव की गाइडलाइन का पालन नहीं किया जा रहा है। हालांकि शादियों में सौ से ज़्यादा लोगों को बुलाने की अनुमति नहीं दी जा रही है। एसडीएम ऑफिस से शादी के लिए अनुमति दी जा रही है। अनुमति देते वक्त ये निर्देश दिए जाते हैं कि दूल्हा दुल्हन के पक्ष से 50-50 लोग मौजूद हो। जिस स्थान पर शादी समारोह आयोजित की जाती है वहां लोगों की संख्या के मुताबिक दुगना स्पेस हो। गाड़ी के अंदर ड्राइवर और एक अन्य सदस्य के मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड हो। दो गज की दूरी, सभी के मुंह पर मास्क और सैनिटाइजेशन की व्यवस्था जरूरी हो। और आज मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने जारी किए गए बयान में कहा है कि रेवाड़ी, गुरुग्राम, पानीपत, रोहतक और हिसार में होने वाली शादियों में पचास से ज़्यादा लोग एकत्रित होने की अनुमति नहीं दी जाएगी। हालांकि शादी अगर खुले स्थान पे है तो सौ लोग एकत्रित हो सकते हैं, जबकि प्रदेश के बाकी जिलों में अधिकतम दो सौ लोगों के एकत्रित होने की अनुमति दी जाएगी।
ये तो रही सरकारी आदेशों की बात, लेकिन हकीकत में ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों में तो होने वाली शादियों में तो शायद कोई ही व्यक्ति मास्क लगाता दिखाई देगा, वरना अधिकांश लोग बिना मास्क के ही घूमते नजर आएंगे। जरूरी है कि लोग स्वयं अपनी जिम्मेवारी समझें और खुद और अपने मिलने वालों का बचाव करें। वहीं अगर स्वास्थ्य विभाग की बात करें तो यहाँ मरीजों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। सबसे ज़्यादा परेशानी देरी से आने वाले सैंपल्स की रिपोर्ट की है और उससे ज़्यादा समस्या कि लोग ये पता लगाने के लिए धक्के खाते हैं कि उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है या नेगेटिव। उस समय से ज़्यादा परेशानी इसलिए बढ़ गई थी क्योंकि नागरिक अस्पताल की लैब में सभी कर्मचारी पॉजिटिव आ गए थे और लैब चार पाँच दिन बंद रही, जिसके कारण दूसरी लैबों में भेजकर सैंपल्स की जांच कराई गई। सैंपल्स की रिपोर्ट के लिए मरीज जब अस्पताल पहुंचते हैं तो उनको कहा जाता है कि रिपोर्ट कल आएगी या परसों आएगी, इसलिए लगातार जो मरीज है वो रिपोर्ट पाने के लिए धक्के खा रहे हैं। सरकारी प्रेस नोट में जारी किए गए बयानों में कहा जाता है कि स्वास्थ्य विभाग मरीजों को फ़ोन कर कर सूचना देता है कि उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव है या नेगेटिव है, लेकिन हकीकत में ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा है। जिस वक्त मरीज का सैंपल्स लिया जाता है उस समय एक आईडी मरीज की जारी की जाती है और मोबाइल पर मैसेज आता है। अगर रिपोर्ट भी उसी तरह मोबाइल पर मिल जाए तो काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। वहीं अगर आज के हेल्थ बुलेटिन की बात करें तो अब तक जिले से एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ उनतीस सैंपल्स लिए गए हैं, जिनमें से नौ हज़ार नौ सौ चार नागरिक कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए जा चुके हैं और इनमें से नौ हज़ार दो सौ इकहत्तर नागरिक ठीक हो चुके हैं, जबकि अब तक चौवन मरीजों की जिला में कोरोना वायरस के चलते मौत हो चुकी है। फिलहाल जिले में पाँच सौ उनासी एक्टिव मरीज है, इनमें से एक लाख चार सौ तैंतालीस मरीज नेगेटिव आ चुके हैं, जबकि शेष सात सौ बयासी सैंपल्स की रिपोर्ट आना भी बाकी है। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक जिला भर में तीन नागरिक क्वारंटाइन किए हुए हैं, जो देश विदेश से अन्य शहरों से यात्रा करके जिले में वापस लौटे हैं। जो पाँच सौ उनासी एक्टिव केस है, इनमें से पैंतालीस विभिन्न अस्पतालों में, जबकि पाँच सौ चौंतीस मरीज होम आइसोलेट किए गए हैं।